सोमनाज जी जो 32 साल के हैं और वेज बेंगोल से हैं सिटी स्केन का ये रिपोर्ट है 10-5-2022 का आये इस रिपोर्ट को देखते हैं पैंक्रियास को अगर हम देखेंगे तो लेट्स रीड पैंक्रियास शोज जस्ट बल्की टेल रीजन फीदरी आउटलाइन वेल मेंटेन नो मास लीजन सीन पैंक्रियाटिक डक्ट नॉट डायलेटेज मतलब पैंक्रियास का जो टेल पोर्शन है उसमें बार-बार इंफ्लाम कर रहा है और उसके वज़े से पैंक्रियास का प्रिकशन हो रहा है और उसके वज़े से पैट में दर्ध होना पीछे की पीछे की और रेडियेट करना वॉमिटिंग और इन डाइजेशन की समस्या होना इस तरह की समस्या हैं बनी रहती है इनका जब ब्रह्म होमेपैतिक हीलिंग एन इसर सेंटर में ट्रीट्मेंट स्टार्ट हुआ इनके केस को प्रॉपर समझा गया और इनको पूरा एडवाइस किया गया कि इस तरह से इनको फर्दर आगे लाइफ को मेंटेन रखना एक बैलेंस जीवन जीना है और विद टाइम इनका रेगुलर बेसिस पर फॉल अप होता गया और दुबारा से इनका सिटी स्केन का रिप इनका पैटर्ण पूइदरी आउटलाइन वेल मेंटेन नो मास लीजन एंड पैंक्रियाटिक डख नॉट डालेटेड मतलब यह कंप्लीटली नॉर्मल शो कर रहा है जो इंफ्लमेशन था जो बलकी पैंक्रियास तेल रिजन में वह भी सिटी स्केन का रिपोर्ट था यह भ तो किसी भी तरह का कोई साइनेंज सिम्टम या कोई समझ जानी है यह अभी भी ब्रह्म होमेशन खिलिंग एंड रिशर्च सेंटर की ट्रीटमेंट ले रहे हैं और यह बहुत अच्छे हैं और थोड़े टाइम के बाद इनका ट्रीटमेंट भी क्लोज हो जाएगा तो यद को पेशेंट है इस स्टेज में और बहुत आसानी से इसको ठीक किया जा सकता है कंपाइड टो क्रॉनिक पैंके टाइटिस या अधर कॉंप्लिकेटेड केस तो यदि आपकी केस में एक्ट्यूट शो कर रहा है आप बिल्कुल देरी मत करिए आप बजाए कि किसी और कॉंप थांक्यू